Hi and welcome to Brainy Zone. Boost your immunity by taking this food. ये 5 फूड जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसको अपने खाने में ऐड करिए और इम्यूनिटी बूस्ट कर कर कई तरह के वायरल इन्फेक्शन से बचिए। Number 1, papaya. Papaya एक ऐसा फ्रूट है जिसमें भरपूर विटामिन सी होता है। एक पपाया में आपको 150% से अधिक विटामिन सी मिलता है। ये पहले सेंट्रल अमेरिका में ओरिजिनेटेड हुआ और अब दुनिया की हर जगह में ही आपको पाया जाता है। पपाया में पेपेन भी होता है जो कि आपको डाइजेशन में मदद करता है। पपाया में विटामिन बी, फोलेट, पोटेशियम भी होता है जो इम्यून सिस्टम को बढ़ाने में आपकी मदद करता है। Number 2, ginger. Ginger यानी अदरक। अदरक एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जिसे लोग सालों से भरोसा करते आ रहे हैं। अदरक आपको कई तरह के बीमारियों को ट्रीट करने में मदद करता है। अदरक से आपका sore throat, joint pain, flu, cold और कई सारे इन्फ्लेमेटरी बीमारियों को कम करने में मदद करता है। जिंजर से नोजिया और वॉमिटिंग भी कम होती है। स्पिनाच में बहुत ही अधिक मात्रा में विटामिन सी होता है। इसके बजाय एंटीऑक्सीडेंट और बीटा कैरोटीन होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। कई तरह के वायरसेस इन्फेक्शन से लड़ने में आपकी मदद करते हैं। इसमें आपको calcium, iron, magnesium, potassium, vitamin A और कई सारे एंटीऑक्सीडेंट जो आपके इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी है। Number 4, citrus fruit. Citrus fruit में विटामिन सी भरपूर होता है। ज़्यादातर लोग कॉमन कोल्ड में इसे इस्तेमाल भी करते हैं क्योंकि ये इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है। विटामिन सी WBC के प्रोडक्शन को बढ़ाता है जो कि आपको इन्फेक्शन से फाइट करने में मदद करता है। और ज़्यादा विटामिन सी का उपयोग करने से कॉमन कोल्ड जैसे सिम्टम्स रिड्यूस होते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के। और सिट्रस फ्रूट से आपको निमोनिया, मलेरिया, डायरिया में भी बहुत महत्वपूर्ण है। Number 5, apples. कई सारे रीजंस है जो कि सेब एक ग्रेट फ्रूट माना जाता है जो कि इम्यूनिटी को बढ़ाने में और अच्छी सेहत मेंटेन करने में मदद करता है। एप्पल में vitamin A, vitamin E, vitamin B और विटामिन सी होता है जो कि इम्यून सिस्टम को प्रॉपर फंक्शन करने में मदद करता है। एप्पल्स ऑल्सो कंटेन पेक्टिन, ये टाइप्स ऑफ फाइबर है जिसे प्रोबायोटिक भी कहते हैं।
इसका मतलब ये आपके गट को गुड बैक्टीरिया फीड करता है और गुड बैक्टीरिया डायरेक्टली रेगुलेट करता है, जिससे इम्यून सिस्टम प्रॉपर फंक्शन करता है। और आपको अच्छी डाइट के साथ साथ एक्सरसाइज, प्रॉपर स्लीप और प्रॉपर सप्लीमेंटेशन भी बहुत ज़रूरी है अच्छी इम्यूनिटी मेंटेन करने के लिए।